हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए रेसिपी लेके आई हूँ ज़बरदस्त मटर पनीर की, जो सबकी फेवरेट होती है और मेरे स्टाइल में आप इसे ज़रूर बनाएँ, जो किसी रेस्टोरेंट या किसी ढाबे से कम नहीं होगी। तो आप इस तरीके से अगर बनाएँगे तो सबका दिल ज़रूर जीत लेंगे। तो जल्दी से बिना देर करे शुरू करते हैं। यहाँ पर हम नॉन स्टिक पैन लेंगे, उसमें मैंने एक टेबल स्पून ऑयल लिया है। थोड़ा सा इसे ऑयल को गर्म करके इसमें ये दो मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ली है, इनको रफली काट लिया है मोटा मोटा और बस और मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर उन्हें भी रफली काट लिया है। और इन्हें हमें पाँच दस मिनट तक या बस हमें ये इतना इन्हें फ्राई करना है कि हमारे टमाटर थोड़े से गल जाएँ। और यहाँ पर मैंने ये एक बड़ी हरी मिर्च इसको काट के डाल दी है। बस हमें ये तीन इंग्रेडिएंट लेने हैं और इन्हें अच्छे से भूनना है। दस मिनट बस थोड़े से टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाए, थोड़ी सी प्याज भी सॉफ्ट हो जाएगी, इतना हमें इन्हें भूनना है। यहाँ पर प्याज और टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं, इन्हें ठंडा करके पेस्ट बना लेंगे। फिर हम पैन लेंगे, इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल लिया है हमने, इसमें हम डालेंगे दो तेज पत्ता, दालचीनी के टुकड़े, फिर इसमें हम डालेंगे एक बड़ी इलायची, काली मिर्च, आठ दस काली मिर्च लेंगे, ज़्यादा नहीं लेने हैं हमें, ये तीन चार, दो तीन लौंगे हैं। इन्हें हम एक दो मिनट के लिए तेल में फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून भरकर लहसुन अदरक का पेस्ट। गैस को हम सिम रखेंगे क्योंकि फिर बहुत छींटें आप आएँगी तो हमें गैस को थोड़ा सा सिम रखना है। और एक दो मिनट लहसुन अदरक को भूनने के बाद इसमें हम जो हमने प्याज टमाटर अपने फ्राई करे थे उनका पेस्ट बना लिया था, उसे हम इसमें डाल देंगे और हमें इसे एक दो मिनट तक इस मिक्सचर को भी भूनना है। ये थोड़ा सा हमारा मिक्सचर यहाँ पर भुन चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और नमक हम टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे। और हम इन मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा हम इन्हें मसालों को ग्रेवी के साथ भून लेंगे। गैस को हमें सिम ही रखना है।
और इनको अच्छे से हम भूनेंगे मसालों को टमाटर और प्याज की ग्रेवी के साथ। और थोड़ी देर अब हम इसे ढक कर पाँच दस मिनट के लिए मसालों को भुनने देंगे। और यहाँ पर पाँच दस मिनट हो चुके हैं। अब इसके बाद हम डाल देंगे वन टेबल स्पून दही। जी हाँ फ्रेंड्स, ये दही है और इसे आप डालते ही चलाते रहें ताकि हमारी दही जो है फटे नहीं, नहीं तो इसमें लम्स बन जाएँगे दही के। और यहाँ पर दही भुन गई है अच्छे से, देखिए ऑयल भी सेपरेट होना शुरू हो गया है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे मटर। ये एक कप मटर है और इन्हें हम अब हमें गलाने तक अपनी ग्रेवी में पकाना है अच्छे से मिक्स करके। बस हमें गैस सिम रखनी है, हमारा मसाला ग्रेवी सब भुनते रहेंगे साथ साथ। और यहाँ पर अब मटर अच्छे से मिक्स करके हमें इन्हें जब मटर गल जाएं, टेंडर हो जाएं, इतनी देर हमें इन्हें पकाना है क्योंकि पनीर को तो पकाने की ज़रूरत नहीं होगी। और यहाँ पर थोड़ी देर ढककर हम पकाएंगे। यहाँ पर देखिए कितना अच्छा कलर आया है, ऑयल सेपरेट हो चुका है, मटर हमारे यहाँ गल चुके हैं, अच्छे से हमारी ग्रेवी भुन चुकी है। और इसके बाद हम थोड़ा सा चलाएंगे, गैस को हम मीडियम सिम रखेंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे पनीर के पीसेस। जी हाँ, ये पनीर के पीसेस हैं, ये मैंने फ्राई नहीं करे हैं, ये कच्चे ही डाले हैं। अगर आप चाहें तो फ्राई करके डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं कच्चा प्रेफर करती हूँ, मैं डालती हूँ सब्जियों में। इससे अलग एक रिच क्रीमी टेस्ट पनीर का, जब पनीर कच्चा डलता है तो उसका टेस्ट फ्लेवर जो है हमारी सब्ज़ी में आ जाता है। यहाँ पर हम इसको पाँच मिनट के लिए पनीर के साथ पकाएंगे ढककर और गैस ऑफ नहीं करेंगे अभी। और इसके बाद ये है आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, ये हमने मिलाया है। और ये है फ्रेंड खुशबू का मसाला जो मैंने आपको पहले भी बताया अपनी रेसिपीज़ में। जा दो दो सौ ग्राम हमने दालचीनी, जावित्री, छोटी इलायची ली है और बस एक हमने जायफल लिया है। इनको हमने पीस के ये पाउडर बना लिया है। ये बहुत अच्छी इसमें खुशबू और अरोमा हमारी रेसिपीज़ में आता है, आप ज़रूर ट्राई करना इसे बना के। बस हम इसके बाद हल्का सा मिक्स देंगे दोनों मसालों को मिलाकर। और उसके बाद अब हमें इन्हें थोड़ा सा हमें कंसिस्टेंसी इसकी ढीली रखनी है, थोड़ा सा हम इसमें थोड़ा सा जब मसाले हमारे मिल जाएंगे यहाँ पर थोड़ा सा हम पानी मिलाएंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ी क्रीमी ग्रेवी बनेगी ये। तो बस थोड़ा सा पानी मिला के और हमें बस हल्का सा बॉयल लाना है इसमें और ढक कर हम इसे हल्का सा बॉयल लाएंगे और बस इतनी देर हमें इसे पकाना है। और हमारे यहाँ पर ग्रेवी भी भुन चुकी है, पनीर भी अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो बस फिर उसके बाद हम गैस ऑफ़ कर देंगे। गैस ऑफ़ करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर हम डालेंगे एक टीस्पून घी। असली घी मैंने लिया है, ज़रूर फ्रेंड्स आप डालिएगा, देखिएगा फिर इसका टेस्ट। और हरे धनिए से गार्निश करेंगे। ये गरम गरम हमें गैस ऑफ़ करके घी डालना है और इसका तभी टेस्ट इसका एनहेंस होगा। और पाँच मिनट के लिए हमें इसे ढककर रखना है बस। और हमारा गर्मा गर्म मटर पनीर तैयार है और क्रीमी बिल्कुल टेक्सचर इसका आएगा। और यकीन मानिएगा आप इसे जब सर्व करेंगे और जब सब लोग खाएँगे तो उनका पेट तो ज़रूर भर जाएगा, लेकिन दिल नहीं भरेगा। इतनी टेस्टी आपकी सब्ज़ी बनेगी। गर्मा गर्म रोटी हो तो तो मज़ा ही दुगना हो जाएगा इस सब्ज़ी का। और नान, बटर नान तो जैसे आप चाहें इसे सर्व कर सकते हैं। और प्लीज़ मेरे, अगर ये आपको मेरी रेसिपी, मेरा स्टाइल मटर पनीर का अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.